हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल electrical hub में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे फ्रीजर, जो हमारा fridge होता है उसकी जो वर्किंग होती है, मैकेनिज्म जो वर्किंग होती है वो किस तरीके से काम करती है, उसी के बारे में हमारा ये वीडियो है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं पूरा आपको बताऊंगा, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक पर न्यू हैं या आप रेफ्रिजरेटर का काम सीख रहे हैं या थोड़ा बहुत आता है लेकिन आपको थोड़ी प्रॉब्लम आती है इसका मैकेनिज्म समझने में, तो चैनल में बने रहें क्योंकि मैं इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड ऐसी ही वीडियो लाते रहता हूं आपके लिए। आपको यहां से कुछ ना कुछ सीखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर मेरे चैनल में आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, साथ में बेल आइकन का बटन दबा लेना, क्योंकि मेरी जो वीडियो होती है इलेक्ट्रॉनिक्स से वो मैं अपलोड करते रहता हूँ, तो आप कुछ ना कुछ सीखने को यहाँ पर मिल जाएगा। तो जो आज की हमारी वीडियो है वो है फ्रीजर का मैकेनिज्म आपको किस तरीके से वर्क करता है, क्योंकि यहाँ पर हम पूरा देखेंगे कि कैसे कैसे हमारा जो मैकेनिज्म वर्क करके हमारा फ्रीजर वर्क करता है, उसको हम समझेंगे। क्योंकि दोस्तों रिपेयरिंग में आप एक चीज़ नोट कर ले, अगर आप किसी चीज़ को रिपेयर करते हैं उसके बारे में आपको एक एक चीज़ मालूम है कि उसकी वर्किंग, अंदर का एरिया या इलेक्ट्रिकल या मैकेनिज्म इसमें किस तरीके से वर्क करता है, तो आप उस चीज़ को समझेंगे काफ़ी अच्छे तरीके से, फॉल्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। आपको जो भी उसमें प्रॉब्लम आ सकती है उसको आप बहुत ईजी तरीके से क्या कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपको इसका अंदर का पता नहीं होगा, इसकी वर्किंग पता नहीं होगी, तो आपको काफ़ी टफ लगेगा ये सब काम करना, और हो सकता है कि आप कहीं पे कुछ गलती भी कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों चैनल में बने रहें, क्योंकि मैं आपको इसमें ए टू जेड आपको जिसका जो मैकेनिज्म होता है वो आपको यहाँ पे कंप्लीट कराऊंगा। वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि आप fridge का काम सीख ही रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो सकती है। और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना दोस्तों। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा देख सकते हैं नंबर वन जो इसमें मोस्टली इम्पोर्टेंट जो पार्ट्स होता है उसे हम कहते हैं दोस्तों यहाँ पे कंप्रेसर। ये हमारा क्या करता है, यहाँ पर प्रेशर बनाता है, इसलिए इसको हम कंप्रेसर कहते हैं। इस पर सक्शन और प्रेशर दो काम एक साथ होते हैं। ये किस तरीके से वर्क करता है दोस्तों, इसके लिए मैं पार्ट टू पार्ट टू बना दूंगा, उसमें मैं कंप्रेसर की वर्किंग आपको कंप्लीट करा दूंगा। क्योंकि दोस्तों आपने सुना तो होगा अक्सर इसमें एक सक्शन लाइन होती है और एक डिस्चार्ज लाइन होती है। तो ये सक्शन और डिस्चार्ज लाइन आपको ये भी पता हो सकता है या ना ही हो सकता है कि ये हमारी क्या काम करती है। और दूसरी बात, अगर ये आपको पता भी है तो आपको ये मालूम बहुत कम होगा कि हमारा जो सक्शन और डिस्चार्ज है ये अंदर किस तरह के मैकेनिज्म से ये वर्क करता है, यानी किस तरीके से बनता है। हमारा सक्शन भी बन रहा है और डिस्चार्ज भी बन रहा है, वो किस तरीके से बनता है उसके बारे में भी हम क्लियर करेंगे। जो हमारा कंप्रेसर का एक मैं सेपरेटली वीडियो बना दूंगा, उसमें आप कंप्रेसर का जो मैकेनिज्म, अभी तो हम पूरे fridge का मैकेनिज्म यहाँ पे क्लियर कर रहे हैं, लेकिन एक वीडियो में क्या करूँगा मैं कंप्रेसर का मैकेनिज्म आपको क्लियर करा दूंगा। आप ये वीडियो भी देखें और वो जो वीडियो बनेगी उसको भी देखें, क्योंकि दोनों ही वीडियो के मिक्सर से आप fridge का एकदम जो मैकेनिज्म है उसको क्या कर सकते हैं आप क्लियर कर सकते हैं बिल्कुल पूरी तरीके से। और जो अगली वीडियो होगी तीसरी वीडियो, उसमें मैं इसका इलेक्ट्रिकल भी आपको समझा दूँगा, इलेक्ट्रिकल लाइनों का किस किस तरीके से इसकी लाइन सप्लाई जाती है उसको भी आप देख सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे fridge का कर रहे हैं दोस्तों। जैसे मैंने बताया कि fridge का जो कंप्रेसर है एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है इसका, बहुत ही ज़्यादा मोस्टली इंपॉर्टेंट है। वैसे तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो मोस्टली इसके सारे पार्ट्स मोस्टली इंपॉर्टेंट ही होते हैं, क्योंकि एक छोटे से भी पार्ट्स के ख़राब होने से ये वर्क नहीं करेगा, तो सारे मोस्टली ही इम्पोर्टेंट हुए। लेकिन जिस तरीके से हम बताना चाह रहे हैं या जिस तरीके से इसकी वर्किंग है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, मोस्टली मोस्टली इम्पोर्टेंट ये इसका पार्ट्स होता है fridge का कंप्रेसर। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो नंबर वन पर लगा हुआ है, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कंप्रेसर आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद एक देख सकते हैं दोस्तों fridge के पीछे जो एक ट्यूब सी लगी हुई है, आपने देखा होगा मोटा सा, उसे बोलते हैं वो फिल्टर। यहाँ पे एक फिल्टर लगा होता है। उसके बाद इस फिल्टर के <clears throat> जो आउटलेट होता है वहाँ पे एक पतली सी आपकी पतली सी क्या होती है, पाइप क्या होती है, इसमें सोल्ड करी हुई होती है, उसको हम वो दोस्तों बोलते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कैपिलरी ट्यूब। इसको बोलते हैं हम फिल्टर, इसको बोलते हैं हम कैपिलरी ट्यूब। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ठीक इसके ऊपर जहाँ पे फिल्टर पे कनेक्शन आपका पाइप का होता है, इसको हम बोलते हैं कंडेंसर। यहाँ पे देख सकें कंडेंसर, यहाँ पे कंडेंसर को आप देख सकते हैं, ये एक जालीनुमा इसकी एक कॉइल होती है, जालीनुमा कॉइल होती है। ये क्या करती है, हीटिंग को क्या करती है, ठंडा करती है, बाहर के वातावरण से ऑब्जॉर्व करा के क्या करती है, ठंडा करती है। इसलिए इसको हम जाली भी कहते हैं। आपने देखा होगा fridge के पीछे एक काली रंग की लगी होती है पूरे fridge के पीछे बैक साइड में, उसको हम जाली कहते हैं। उसके बाद एक दोस्तों जो फ्रीजर के टॉप में अंदर साइड लगा होता है उसको देख सकते हैं, यहाँ पे इसे बोलते हैं एवापोरेटर। अगर हम अपनी भाषा में बोले तो इसको हम फ्रीजर भी कहते हैं, जिसके अंदर आपकी बर्फ़ जम जाती है, कूलिंग बहुत ज़्यादा होती है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, फ्रीजर। इसको हम क्या बोलते हैं, एवापोरेटर। और ये आपका बिल्कुल टॉप में होता है, सबसे ऊपर होता है। आजकल के fridge में ये बॉटम में भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन जो नॉर्मली ज़्यादातर हैं वो क्या है, टॉप में ही आपको ये फ्रीजर देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं इंसुलेशन लगी हुई है इन पाइपों में, वो भी आपको यहाँ पे दर्शाया गया हुआ है, जैसे जैसे fridge में होता है। तो अब हम इसकी वर्किंग करते हैं दोस्तों। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि अगर यहाँ पर आपने स्किप करी तो आपके जो कई कई पार्ट्स क्या होंगे, यहाँ पे क्या हो जाएंगे, मिस हो जाएंगे और आप उस चीज़ को समझ नहीं पाएंगे, तो आपका fridge का अभी तक क्लियर नहीं हो पाएगा। क्योंकि अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड हैं तो आपने काफ़ी चैनलों में सर्च करा होगा, इसको समझने की कोशिश करी होगी, लेकिन आपके समझ में नहीं आई होगी, क्योंकि आप हर वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं। जिस चीज़ को सीखना है दोस्तों उस चीज़ को स्किप नहीं करना, चाहे मेरी वीडियो देखें या किसी और की वीडियो देखें, स्किप तो बिल्कुल ना करें, क्योंकि मेरी वीडियो से छोटी सी जानकारी से कुछ आप समझे, दूसरे की वीडियो से कुछ आप समझे, तीसरे की वीडियो से कुछ आप समझे। तो जब आप ओवरऑल इन तीनों वीडियो का निचोड़ देखेंगे तो आप बहुत कुछ समझ चुके होंगे।
अगर आप इसको भी स्किप करेंगे, इसे भी स्किप करेंगे, इसे भी स्किप करेंगे, लेकिन जो इसमें मोस्टली इंपॉर्टेंट इसमें कुछ ऐसा बताए रहते हैं वो आप स्किप कर चुके होते हैं, आपको जो मोस्टली जो टोटल रिजल्ट मिलता है वो क्या मिलता है, डाउन मिलता है, यानी आप फिर भी कुछ नहीं सीख पाते। इसलिए इस वीडियो में बने रहें, बिल्कुल स्किप ना करें, शुरू से लास्ट तक बने रहें, मैं आपको ए टू जेड टोटली इस वीडियो में समझा दूंगा। तो हम बात करते हैं, मैंने बता दिया, यहाँ पे देख सकते हैं। तो कंप्रेसर में आपने देखा होगा यहाँ पर तीन पाइप होते हैं। एक होता है यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे देखते हैं डिस्चार्ज, एक होता है दोस्तों सक्शन, एक यहाँ पे एक और होता है चार्जिंग लाइन, जिससे हम यहाँ पे गैस वैस भरते हैं। तो मैं आपको बता दूं जो हमारा <clears throat> सक्शन और चार्जिंग होता है वो आप इसे भी बना सकते हैं, इसे भी, ये दोनों आपस में एक दूसरे में बदल सकते हैं, क्योंकि अंदर से ये पूरा जो इसका कवर होता है, ये पूरा कंप्रेसर का इसके अंदर जो मैकेनिज्म होता है, यहीं से आपका चार्जिंग भी निकला होता है, यहीं से आपका सक्शन भी निकला होता है। तो आप कोई सा भी पाइप किसी को बना सकते हैं, कोई सा भी पॉइंट किसी को बना सकते हैं, तो ये भी आप ध्यान पर रखें। बाकी डिटेल आपको कंप्रेसर वाली वीडियो में मैं कवर करवा दूंगा। उसके बाद देख सकते हैं जो हमारा दोस्तों डिस्चार्ज लाइन होता है उस पर देख सकते हैं ये हाई प्रेशर, ये यहाँ पर लिखा हुआ है एचपी, यानी हाई प्रेशर यहाँ पर होता है। यहाँ पर क्या होता है, गैस सर्कुलेट होती है हाई प्रेशर पे। और जो आपकी सक्शन लाइन होती है इसमें क्या लिखा है आपका एलपी, यानी लो प्रेशर, यहाँ पर लो प्रेशर रहता है गैस का जब ये क्या होता है रनिंग कंडीशन में होता है। तो देख सकते हैं सबसे पहले क्या वर्क होता है मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर सपोज करो गैस आपकी फील हो चुकी है, यहाँ पर जैसे ही गैस फील होगी तो उसके बाद जो कंप्रेसर आप चालू करोगे तो कंप्रेसर क्या करेगा, गैस को हाई प्रेशर में ये डिस्चार्ज लाइन से क्या करेगा, इधर से इधर को धकेलेगा, ये ये आपको धकेलेगा। और यहाँ से आपकी ये जब इसको आपको हाई प्रेशर पर इसको दोस्तों प्रेशर की जाती है तो ये क्या हो जाती है, काफ़ी हीट हो जाती है, गर्म हो जाती है। उसके बाद क्या होता है, जो इसके अंदर गैस भरी होती है आर एक सौ चौंतीस ए, उसका क्या होता है दोस्तों, अगर इसको हाई प्रेशर पे हाई प्रेशर पे इसको जब ये इसे हाई प्रेशर इस पर दिया जाता है तो ये हीट होना शुरू कर देती है। अगर ये गैस जब हीट होती है, इसको अगर ठंडा किया जाए लो प्रेशर पे ठंडा किया जाए तो दोस्तों ये क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती है। तो हम उसी को समझेंगे। देख सकते हैं यहाँ से इस पर हाई प्रेशर दिया और यहाँ से ये दोस्तों इस तरीके से ठंडी हो रही है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि ऊपर का सेक्शन, फिर आपने देखा हो जब ये वर्क करता है ऊपर का सेक्शन आपका, इतना सेक्शन आपका बहुत ज़्यादा हीट होता है। जैसे जैसे ये नीचे आते रहेगा आपका ये क्या होगा, ऊपर के मुकाबले काफ़ी ठंडा होगा। इसमें देख सकते हैं दोस्तों इसको हीट को ठंडा करने के लिए इस पर फिन्स भी लगी होती हैं ये इस तरीके से, ताकि ये हवा जो होती है वायु, उसके संपर्क में इसका ज़्यादा एरिया आए और ज़्यादा एरिया ठंडा करे।
इसलिए इसको इस तरीके से डिजाइन किया जाता है। और इसको ऊपर से नीचे को इसलिए किया जाता है ताकि जो भी इसमें दोस्तों अगर इसके अंदर जैसे कचरा आ जाता है तो वो क्या करता है, ऊपर से नीचे को ये जब प्रेशर करता है तो आराम से नीचे को आ सके, इस इसलिए। और दूसरी बात, अगर इसको नीचे कनेक्ट कर देंगे तो ऊपर अगर इसमें ऑयलिंग ऑयलिंग कहीं पर ब्लॉकिंग आ गई तो ऊपर को इसको धकेलना टफ होगा। तो क्या कर दिया इसके लिए, इसका कनेक्शन कहाँ होता है, ऊपर टॉप से नीचे को कोई भी चीज़ सर्कुलेट होना आसान होता है, चाहे वो गैस हो, चाहे इसके अंदर की ऑयलिंग हो कभी-कभी, या कोई अंदर कचरा भी आ जाता है कभी, तो वो चीज़ क्या होती है, नीचे को आना उसके लिए आसान है, इसलिए उसको नीचे। और जो इसकी इस तरीके से डिजाइन करी है कि ऊपर से नीचे को ये ठंडा काफ़ी आसानी से हो, इस तरीके से जो इसका कंडेंसर हो उसको हमने डिजाइन करा हुआ है। उसके बाद जब यहाँ से ये हाई प्रेशर से यहाँ पर निकलता है तो हीट बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों। इसके पीछे हाथ रख के आप चेक करना, आपको हीटिंग दिखेगी। ये हीटिंग दोस्तों जितना ज़्यादा हो रही होगी, कूलिंग आपकी उतनी ही अच्छी आएगी, ये आप समझ लें। क्योंकि ये गैस का ही एक नेचर है कि इस गैस को आप जितना ज़्यादा प्रेशर देंगे हीट होगी, और हीट के बाद जब आप इसको हाई प्रेशर पर हीट होगी, जब इसको ठंडा करके लो प्रेशर पर लाएंगे तो एकदम ठंडी हो जाती है, यानी माइनस में इसका टेम्परेचर चला जाता है। ये इसकी क्या है, इसकी एक प्राकृतिक रूप बोल सकते हैं इसको। तो अब हम नेचर, अब मैं इसको आपको दिखाता हूँ कि यहाँ से जैसे ही हमारा हाई प्रेशर पे ये हीट होती है, यहाँ से जैसे आज जैसे आपकी ठंडी होने लगती है, नीचे को आपको ठंडी होगी ऊपर के मुकाबले, बिल्कुल नहीं, थोड़ा बहुत हीट होगी, ठंडी होगी। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये फिल्टर आता है रास्ते में। ये फिल्टर क्या काम करता है, एक तो इसके अंदर जितनी भी नमी होती है उसको क्या कर देता है, अवशोषित कर लेता है नमी को। और दूसरी चीज़ क्या करता है, मैं आपको फिल्टर का यहाँ पे एक चित्र भी बना के दिखाता हूँ। ये जो इसका, सॉरी एक मिनट मैं फिर से बना देता हूँ। ये तो इसमें होता क्या है, जो इसका ये वाला पार्ट्स है वो ये है। यहाँ पे आपको क्या होता है, मोटा ही पाइप लगता लगा हुआ आपको देखने को मिलेगा जो आपका कंडेंसर से आता है। यहाँ पर मोटा पाइप लगा होता है क्योंकि यहाँ पे हाई प्रेशर पे गैस ठंडी होकर के आती है, लेकिन यहाँ पे इसका फिल्टर होता है। और जो इसका आउटपुट होता है दोस्तों वो बहुत ही पतले पाइप का होता है, उसके बीच का गैप आप बहुत कम समझो, ये भी ज़्यादा बन जा रहा है, बहुत कम होता है, एकदम बारीक सा, जो आपकी सुई होती है सुई के तरह इसका <clears throat> अंदर गैप मिलेगा। तो ये क्या करता है, ये ये करता है कि यहाँ पे को हाई प्रेशर को ये कंट्रोल करता है, क्योंकि यहाँ से तो प्रेशर, हाई प्रेशर, तभी इसमें हाई प्रेशर रहता है, क्योंकि ये इसको क्या करता है, ब्लॉक कर देता है। जैसे आपने आरओ में देखा होगा, आरओ के जो उसमें कैसे बोलते हैं, आपके मेम्ब्रेन के आउटलेट ड्रेनेज वाटर में आपका एक फ्लो रेजिस्टेंस लगता है, एफआर लगता है, वो भी वही काम करता है जैसे ये करता है, तो उसी तरीके से ये वर्क करता है। तो यहाँ पे जैसे ही आपका प्रेशर आएगा तो ये क्या करता है, इसको ब्लॉक कर देगा। बाहर जाने के लिए क्या होता है, बहुत ही पतला पाइप लगा होता है, जैसे कि ये देख सकते हैं आप, ये बहुत बारीक पाइप लगा होता है। तो यहाँ पे जब गैस ठंडी होती है तो यहाँ पे क्या हो जाता है, प्रेशर एकदम लो हो जाता है, क्योंकि इधर तो ये रोक लेता है प्रेशर, आगे का प्रेशर क्या हो जाता है, एकदम लो प्रेशर हो जाता है। तो जब लो प्रेशर हो जाता है तो ये गैस का नेचर आपको मैंने बताया था कि हाई प्रेशर से जब लो प्रेशर पर आती है तो ये क्या हो जाती है, ठंडी हो जाती है, माइनस में इसका टेम्परेचर चले जाता है। तो ये पतला सा पाइप होता है वो सीधे कहाँ जाता है हमारा, एवापोरेटर पे, फ्रीजर पे। फ्रीजर पे जाता है, फ्रीजर पे जैसे ही जाता है, इसमें फ्रीजर हमेशा ये देखना होगा आपने, एल्युमिनियम का ही बना हुआ होता है इस तरीके से। पहले कॉपरों के भी आते थे लेकिन एल्युमिनियम का बना हुआ होता है। तो एल्युमिनियम क्या करता है, जब fridge के अंदर ये नमी में आता है, ये गैस क्या होती है, नमी के संपर्क में आती है तो बर्फ़ जमा लेती है। तो इसके अंदर तो जो पाइप होते हैं इसके अंदर तो आपकी बिल्कुल नमी होती है, इससे सर्कुलेट होते हुए ये जाती है। तो जो वायुमंडल होता है वो क्या होता है, पाइपों के चारों तरफ तो वायुमंडल होता ही है। तो ये क्या करता है, जब उसके संपर्क में आता है तो बाहर की चीज़ों को क्या करती है, जमाना शुरू कर देती है। तो जैसे ही जो हमारा फ्रीजर होता है उसके पाइपों में वायुमंडल में तो वो होता ही है, जैसे ही वो उसके संपर्क में यहाँ से गुजरती है वो गैस इस तरीके से घूम घूम के गुजरती है, तो क्या करते हुए जाती है वो फ्रीजर के आसपास की जो हवा होती है उसको क्या कर देती है, बर्फ़ जमा देती है, यानी बर्फ़ में बदल देती है। और यहाँ से फिर सीधा क्या होती है, ये fridge दोबारा से ये खींचता है इस गैस को, ये, ये कंप्रेसर करता है, दोबारा से सक करता है, यानी ये सक्शन लाइन होती है, ये दोबारा से सक करता है, इसके अंदर गैस जाती है और ये, ये इसी गैस को ये हाई प्रेशर पर दोबारा से यहाँ भेजता है। और यहाँ बहुत हीट होती है गैस, यहाँ से हीट नीचे को जितना आएगा ठंडा होते जाएगा और यहाँ से ठंडी होके कैपिलरी तक हाई प्रेशर रहेगा। उसके बाद यहाँ छेद पतला होने के कारण यहाँ से क्या होगा, लो प्रेशर पे क्या होगी, गैस रिलीज होगी। कहाँ से, कैपिलरी ट्यूब से। फिल्टर के इनपुट तक आपको क्या मिलेगा, हाई प्रेशर मिलेगा। उसके बाद कैपिलरी ट्यूब से क्या होगी, ये लो प्रेशर पे क्या होगी, रिलीज होगी। जैसे ये लो प्रेशर पर रिलीज होगी, उसके बाद जो हमारा एवापोरेटर होता है इस पे वायुमंडल हमेशा घूमते रहता है। तो गैस क्या होती है, जब भी वायुमंडल के संपर्क में आती है तो ये ठंडी होने लग जाती है। तो इसके अंदर तो वायुमंडल सेक्शन है नहीं, तो ठंडा तो अंदर की चीज़ तो होनी नहीं है। तो क्या करेगा, ये बाहर की चीज़ों को क्या कर देगा, ठंडा कर देगा। इसके अंदर क्या करते हैं, जब भी हम गैस चार्ज करते होंगे, आपने देखा होगा इसको हम वैक्यूम कर लेते हैं। दोस्तों वैक्यूम करना बहुत ज़रूरी है, आप वैक्यूम पंप लें, जितनी अच्छी तरीके से आपकी वैक्यूम होगी उतना अच्छा आपका fridge वर्क करेगा।
क्योंकि अगर इनके अंदर वैक्यूम सही से नहीं होगी, कुछ कुछ नमी इसके अंदर रह जाएगी कहीं पर भी, तो ये क्या करेगा, जब ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर में आएगा तो इधर जहाँ भी इसकी नमी होगी उसको क्या कर देगा, वहाँ पर फ्रीज करना शुरू कर देगा। यानी उस एरिया पर हल्का सा जितनी भी नमी होगी उसको क्या करेगा, जमाना शुरू कर देगा। और हमारी गैस अगर वैक्यूम आपका हल्का फुल्का है तो कम ठंडा करने की शिकायत आपके पास आ जाएगी। अगर आपका इसके अंदर वैक्यूम सही से करा नहीं है तो ये क्या कर देगा, पूरी तरीके से अंदर उस पाइपलाइन को ब्लॉक कर देगा जहाँ पे उसकी नमी होगी। ये गैस जैसी उसके संपर्क में आएगी उसको जमा देगी। उसके बाद ये fridge क्या करेगा, हमारा ट्रिप कर जाएगा कुछ समय बाद, क्योंकि हमारा यहाँ से गई और यहाँ पर सपोज करो आपकी बर्फ़ जमी हुई है, यहाँ पर इस पाइप में आपकी बर्फ़ जमी हुई है, तो ये यहाँ से यहाँ से जब लौटेगी तो यहाँ से तो गैस आगे जा ही नहीं पाएगी। जब जा नहीं पाएगी, क्योंकि इसमें एक प्रॉब्लम और भी आएगी, जब स्टार्टिंग के कुछ मिनट होंगे तब ये आपका वर्क बहुत अच्छी तरीके से करेगा, क्योंकि उस टाइम पर आपकी बर्फ़ नहीं जमी होगी। लेकिन थोड़े देर बाद क्या करेगा, ये fridge में ठंडा होना कम कर देगा। यहाँ पर आप हीटिंग कम होनी शुरू हो जाएगी इस एरिया पर, और fridge क्या करेगा, फिर ये आपका कंप्रेसर ट्रिप मार देगा। थोड़े थोड़ी देर में क्या कर देगा, ट्रिप मार देगा, जिससे ये फिर ठंडा हो जाएगा। जब ये बर्फ़ गल जाएगी दोबारा चल जाएगा। तो इस तरीके की समस्या आ सकती है। तो इसमें क्या करें, एक तो वैक्यूम बहुत अच्छी तरीके से करें, इसके अंदर जहाँ जहाँ ये पाइपलाइन घूमी हुई है दोस्तों, जितनी भी है छोटी मोटी पतली बड़ी, ये सारे में से क्या होना चाहिए, आपकी जितनी भी हवा है वो सारी बाहर होनी चाहिए, एक इसमें बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि जितने अच्छी वैक्यूम होगा उतनी अच्छे से ही क्या करेगा, वर्क करेगा। और ये यहाँ पर जो ऊपरी हिस्सा है ये क्या करेगा, काफ़ी हीट होगा, तो आपका उतने अच्छे अच्छे तरीके से करेगा fridge वर्क करेगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से इसका मैकेनिज्म काम कर सकते हैं। मुझे आशा है कि अगर आपने शुरू से लेकर अभी तक वीडियो देखी होगी तो वीडियो में आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी कि कहाँ पे क्या हमारी होती है, क्योंकि हमने सब बता दिया इसमें। यहाँ पे देख सकते हैं इस एरिया में हाई प्रेशर रहता है, ये हाई प्रेशर पे जब ये गैस गर्म होती है उसके बाद जब ठंडी होती है तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको ठंडी आने के बाद तुरंत अगर ये लो प्रेशर में आ गई तो ये क्या होती है, बर्फ़ जम जाती है। और इसके ये क्या करता है, एवापोरेटर की जो कॉयल होती है उसके आसपास जो हमारा वायुमंडल होता है उसको क्या कर देता है, जमा देता है। वायुमंडल में आपने सुना होगा कि नमी होती है, नमी को क्या कर देता है, ये जमाना शुरू कर देता है। फिर यहाँ से सक्शन लाइन दोबारा कंप्रेसर इसको खींचता है, फिर ये कंप्रेसर पे गैस जाती है यहाँ से, फिर ये हाई प्रेशर पे इसको क्या करता है, डिस्चार्ज करता है। और ये क्रिया दोस्तों आपकी चलते रहती है और fridge हमारा अच्छी तरीके से वर्क करता है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं इस तरीके से इसका मैकेनिज्म काम करता है। हमारा जो fridge होता है, फ्रीजर होते हैं, इस तरीके से इसके मैकेनिज्म काम कर सकते हैं। अगर इस वीडियो में दोस्तों आपको कहीं भी प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और इससे पहले आपको fridge की नॉलेज नहीं थी, लेकिन मेरी वीडियो से आप काफ़ी कुछ सीखते हैं, तो उसमें भी आप कमेंट कर सकते हैं कि मुझे, मैं कुछ बहुत अच्छे तरीके से इस वीडियो से समझ गया हूँ करके, वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं देखता हूँ कितने लोग आप इससे पहले इस तरीके मैकेनिज्म को आप नहीं समझे थे। तो दोस्तों इसका जो मैं पार्ट टू बनाऊंगा वो कंप्रेसर का मैकेनिज्म बताऊंगा कि इसमें सक्शन, डिस्चार्ज और चार्जिंग लाइन किस किस तरीके से काम करती हैं, हमारा सक्शन किस तरीके से काम करता है, डिस्चार्ज कैसे बनाता है, हमारा जो कंप्रेसर होता है वो सक और डिस्चार्ज किस तरीके से बनाता है सप्लाइयाँ यानी कनेक्टर पाइपलाइन, उसको हम अगली वीडियो में समझेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर लेना।